Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for Creative Studies. आज इस सेशन में हम लोग BHDLA 138 के लिए यूनिट 1 चैप्टर नंबर फर्स्ट की कहानी, जैसे कि कहानी पुस की रात जो प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा गया था, इसको हम लोग देखेंगे। देखिए पुस की रात जो ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा ये एग्जाम के दृष्टिकोण से, तो इसको आप लोग ध्यानपूर्वक सुनिए। मैं जो है ना इसी जो ना इस स्टोरी को अपना लैंग्वेज में, सिंपल लैंग्वेज में बताने की कोशिश करूँगा। यदि हम लोग एक एक लाइन अगर पढ़ेंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा और समय भी इस तरह से जाएगा। अब जो ना एग्जाम में कहा जाता है विद्यार्थी यथापूर्वक अपने शब्दों में लिखने की कोशिश करें, तो आप जो है ना मेरी बातों को ध्यानपूर्वक सुनिएगा और आसानी तरीके से आप जो है इस कहानी को समझ सकते हैं। ठीक है, ध्यानपूर्वक सुनिए। इसमें जो है ना सबसे पहले कहानी पूस की रात में, पूस का मतलब होता है ये पूस का जो महीना होता है, जैसे हिंदी में जो है ना इसका पूस महीना, वो ठंडी के मौसम होती है। ओके, तो वो रात में जो है ना ये पूस की रात यानी कि ठंडी के मौसम में रात किस तरह से गुजारा जाए इसके बारे में बताया गया है। इसमें जो ना अहम भूमिका है आपका हल्कू का, ये सब याद रखिएगा क्योंकि ये जरूरी है। हल्कू, हल्कू की पत्नी मुन्नी, ठीक है, ये दोनों का एक कुत्ता हो था जिसका नाम था जबरा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये तीनों का मुख्य अहम रोल है इस कहानी में, हल्कू, मुन्नी और जबरा। इसमें एक था जिसका नाम था सहना, ये थोड़ा सा ही है, ये स्टार्ट में ही है, लेकिन इसको याद रखना, स्टार्ट यही है, आपके कॉपी चेक जो है ना स्टार्ट से ही होगा, तो इसको याद रखना होगा सहना। देखिए मैं इसको जो है ना ध्यानपूर्वक सुनिए, आप इसको आप सभी ध्यानपूर्वक सुनते चलिए सिर्फ, ठीक है। तो पूस की रात जो है एक ठंडी का मौसम होता है, उसकी रात में किस तरह से हल्कू रात बिताएगी उसके बारे में बताया गया है। देखिए हल्कू और मुन्नी जो है दोनों पति पत्नी गरीब था, ज़्यादा अमीर नहीं था, किसान था, छोटा मोटा किसान था, जैसे कि घर घर मतलब भरण पोषण हो सके इतना लायक था। वो जो है खेती बाड़ी करने के लिए जो ना किसी और से कर्ज लिया था जिसका नाम था सहना। अभी जस्ट बताए, हल्कू जो है कर्ज लिया था सहना से, ठीक है, सहना से कर्ज लिया था। उसके बाद सहना जो है ये अपना पैसा वापस लेने के लिए हल्कू के पास आई है। हल्कू के पास आया तो हल्कू जो है, सहना जो है हल्कू को बोला लाओ पैसा लाओ। उसके बाद हल्कू भी सोचा कुछ कुछ दे दूं हल्कू सहना को ताकि मेरा भी गला तो छूटेगा, यानी कि बार बार ये आने से बेहतर है कि कुछ दे के इसका रफा दफा कर दूं ताकि हमको जो ना तंग ना करें। ओके, तो इसके बाद इसके बाद जो है ना इसकी पत्नी जो है, क्योंकि घर में जो है मालकिन लगभग लगभग पत्नी ही होती है, तो हल्कू आके पत्नी को कहता है दो लाओ इसको कुछ रुपया दे दूँ। और मुन्नी जो है घर का काम कर रही थी, झाड़ू लगा रही थी। तो इस प्रकार जो है ना मुन्नी आपस में ही बात बोलती है कि अभी तो मेरे पास तीन ही रुपया है, यानी कि हल्कू और मुन्नी के पास मात्र तीन रुपया था। तो तीन रुपया जो कि कंबल लेने के लिए रखे थे, जैसे बोले अभी पूस की रात जो है ठंडी का मौसम होता है, तो वो रात के लिए जो है कंबल लेना चाह रहा था, तो उसके पास कंबल नहीं था, तो तीन ही रुपया था, कंबल लूँ या सहना को दूँ। तो इस प्रकार मुन्नी बोलती है तीन रुपया ले लें, दे देंगे तो कंबल किससे लोगे।
तो इस प्रकार पुस की रात में हम लोग, तुम कैसे खेत में रात बिताओगे, तो इस प्रकार की बातें हुई। उसके बाद फिर भी जो है ना आगे चलकर हल्कू जो है थोड़ा उदास भी हुआ। फिर हल्कू जो है बोला कि लाओ पैसा दे दो इसको सहना को, मैं कंबल के लिए दूसरा उपाय ढूंढ लूँगा, दूसरा चीज़ें सोचूंगा। फिर इसी तरह मुन्नी बोलती है, आ हा हा, दूसरा उपाय क्या है, जरा बताना तो, क्या उपाय है आपके पास। तो इस प्रकार जो है ना हल्कू जो है ना फिर भी उदास हुआ। उसके बाद जो है हल्कू और मुन्नी किसी तरह से उसको तीन रुपया जो है सहना को दे दिया। उसके बाद यही स्टोरी है हल्कू और सहना का, इतना ही था। सहना को पैसा दिया और सहना चला गया, ठीक है। उसके बाद अब मुन्नी जो है कहती है हल्कू से कि तुम क्यों ना खेती छोड़ देते हो, खेती करने से है, खेती करने से बेहतर कि मजदूरी करो, ताकि हम लोग किसी का धौंस तो नहीं सुनेंगे। खेती करेंगे, खेती करने में इन्वेस्ट लगेगा, इन्वेस्ट के लिए हम लोग के पास रुपया ही नहीं है, कर्ज लेंगे। तो इस प्रकार जो है ना बातें हो, हो रही थी। ओके, उसके बाद आगे कहा जाता है कि मुन्नी जो बोलती है कि तुम खेती छोड़ दो। ओके, तो उसके बाद जो है हल्कू नहीं मानता है। फिर आगे चलकर आगे कहता है, ये स्टोरी में होता है आगे, यानी कि हल्कू जो है मन मने मन खुश होता है कि चलो सहना से तो छुट्टी मिली पैसा देकर। उसके बाद जो है ये बातें हैं। उसके बाद आगे चलकर जैसे पूस की रात हो गया, आप अंधेरी रात हो गया, अंधेरी रात आकाश में जो है तारे टिमटिमाते, मतलब कि पूस की रात में वो खेत चला गया रात रहने के लिए। कौन? हल्कू। मुन्नी अपना घर में थी, हल्कू चले गए खेत। खेत जो है खेत के बगल में ही उन्होंने एक तंबू टाइप का रहने योग्य घर बना लिया था, तंबू टाइप का, ठीक है, जिसमें हवा बहुत ही ज़्यादा तेज चल रही थी, यानी कि पूरा खुला मैदान में। ओके, उसके बाद जो है ना हल्कू के साथ एक कुत्ता जिसके नाम बताए थे जबरा, हल्कू के साथ जबरा भी जाता है। जबरा गया और ये दोनों तो चला गया। उसके बाद उस रात में अब ठंडी बहुत है और उसके बाद कंबल भी नहीं है, करेगा तो करेगा क्या, तो ये सब है, कंबल भी नहीं था उसके पास। तो उसके बाद जो है देखिए मैं थोड़ा इसको भी दिखा दूँ ताकि जो भी जिस स्टूडेंट के पास बुक नहीं है तो यहाँ से भी देख सकते हैं। देखिए यहाँ, यहाँ पे देखिए, यहाँ से देखते चलिए हम। तो उसके बाद जो है कंबल भी नहीं था, तो किस तरह से रात बिताएंगे। तो ये दोनों है, ठंडी के मौसम में अगर आपके पास कंबल भी ना हो, ठंडी का मौसम हो, आप बिना ओढ़े हुए आपको नींद भी नहीं आएगी। दोनों में से किसी को नींद नहीं आता, हल्कू और जबरा को दोनों में से किसी को नींद नहीं आ रही थी। और हल्कू और जबरा आपस में ही बात करने लगे थे, मतलब कि जानवरी भाषा में। हल्कू तो सब सब बात बोल रहे थे, लेकिन जबरा जो है सिर्फ ऊ कू कू करके वो बात बोल रही थी। और जबरा हल्कू जो है बोलते जबरा को बोल रहे थे कि और कल से तुम नहीं आना, नहीं आज आ गए, नानी याद आ गई, ठंडी कैसा है। तो इसका बाद बोल रहा है कू कू करके बोल रहा था, मुंडी हिलाया, नांगर हिलाया, उसके बाद जो है अपना गर्दन हिलाया रहा था, ठीक है। उसका ठंडी बढ़ती रहेगी, उसके पास दोनों के पास तो किसी तरह से रात गुजारने की कोशिश कर रहा था। उसके बाद वो जो ना धीरे धीरे सोचा कि हल्कू सोचा कि बगल का बगल का बगीचा में जाके हम लोग क्यों ना उसकी ठल्ली पत्ती को लाएं और हम लोग जो है कुछ आग लगा के ठंडी से गुजारा करें। तो फिर ये भी सोचा कि हम लोग कहीं अगर जाएंगे वहाँ पे ठंडी पत्तियाँ सब ढूंढने के लिए, कहीं लोग भूत ना समझ जाए, ये भी बातें थी हल्कू के मन में आया। उसके बाद फिर भी इन्होंने कोशिश करके बिना चप्पल के इन्होंने गया और पत्ता को लाने का कोशिश किया और उसके बाद पत्ते को जो है ना लाकर उन्होंने आग लगाया और आग लगा के बाद थोड़ी सी बहुत सबने ठंडा ठंडी से राहत मिली और दोनों खुश हुए आग तपते तक। और ये दोनों खेल भी कर रहे थे कि जो ना किसी तरह रात बीते, ठंडी का मौसम था और दोनों जो ना वो आग को एक दूसरे मतलब छल छलांग मारने लगे कि जो आग को टपेगा वो जीतेगा और हारे जो नहीं कर पाया, जो जल गया वो हार गया। तो ये सब बातें ये सब हो रही थी। ओके, चलिए यही स्टोरी है, यही सब बातें इसमें वो दिया गया है। ओके, उसके बाद जबरा जबरा को हल्कू कहता है कि तुम कल से घर में ही रहोगे, मैं पुआल आपके लिए बिछा दूंगा, तुम वहीं सोते रहना। पुआल क्या होता है? पुआल जो है ना आपका, जिस तरह से धान होता है ना, धान की खेती होती है, जिस टहनी पे धान धान की होती है वही जो है आपका टहना होता है, उसी को पुआल बोला जाता है। ठीक है, उसको पुआल में बिछा दूंगा, तुम उसी में सो जाना, तुमको ठंडी कम लगेगी। तो ये सब दोनों में आपस में बात हो रही थी। उसके बाद दोनों जो है ना वो आग को तापते तापते, और ठंडी का मौसम है और पत्ती कितना देर तक रहेगा, तो आग बुझती रही थी। उसके जैसे जैसे पछुआ हवा चल रही थी, पश्चिमी हवा चल रही थी, तो आग तब आग आग बढ़ता गया था। उसके बाद फिर फिर बुझ जाता था। तो इस प्रकार कुछ देर बीता और इस तरह से दोनों दोनों आपस में फिर आगे स्टोरी में कहता है कि जिस तरह से ये जो है आग तपता था, आग तपने के बाद जो है वो ठंडी के मौसम में हवा जो चल रही थी वो बुझता था। उसके बाद जो है ना फिर ठंडी के जैसे हवा आया तो आग तपने लगा था, यानी जैसे हवा हवा आता ना आग में तो यानी कि आग बढ़ने लगता था। तो इस तरह से दोनों इसी तरह तापते थे। फिर जो है ना दोनों किसी तरह से खट खाट में खटिया में जो है ना मैंने कि जो तंबू बनाया था सोने की कोशिश किया था। दोनों आपस में गले मिल के इस तरह से गले मिल के सो रहे थे जिससे कि मतलब ये जानवर था ही नहीं थी, थोड़ी सी भी घिन नहीं थे दोनों में। ये दोनों में तो क्या मतलब कि जब हल्कू जो थे तो जबरा से थोड़ी सी भी घिन नहीं कर रहे थे। तो ये सब बातें हैं। ओके, समझ रहे हैं आप लोग सभी। और चलिए आगे का आता है। फिर जो है रात में जो है ना दोनों सोने की कोशिश किया। उसके बाद दोनों तो सोते सोते थोड़ी कुछ रातें बीती। रात बीतने के बाद जो है दोनों कुत्ता और जब हल्कू और जबरा जो थे इतना गले मिलकर इससे सो रहे थे जैसे लगता है कि पति पत्नी हो। और दोनों जो है हल्कू के पास थोड़ी सी भी घिन नहीं थी कि ये जानवर है, किस किस तरह से बदबू आ रही है, क्या आ रही है कुत्ता से, कभी नहाया है कि नहीं नहाया है, ये सब का घिन नहीं आ रहे थे उस पर। तो दोनों सोने की कोशिश किया, सोते सोते जो है ना कुछ देर तक सोया। उसके बाद जो है जबरा को कुछ आहट आने लगा था। वो आहट क्या था, खेत में लगा था कि नील गाय घुस गया है। तो जबरा फटाक सा, जैसे कुत्ता करते हैं धड़कन बहुत तेज होता है ना, आप चलोगे तो फिर भी उसका नींद टूट जाता है। तो उस जो है ना समझ गया, उसके तो उन्होंने जो ना उसको हाथ छुड़ाया और उसने छलांग मार दिया और उसको भौं भौं करने लगा, यानी कि कुत्ता जो भौं भौं करता है भौंकने लगा, चारों तरफ से खेत की ओर दौड़ते दौड़ते भौंकने लगा। और हल्कू बोलता था कि जबरा आ जाओ, कहाँ जा रहे हो ठंडी में, आ जाओ आ जाओ, यानी कि तब तक जो ना हल्कू को पता नहीं चला था कि नील गाय आया है। तो वो ठंडी के मौसम में, अब ठंडी बहुत है, फिर भी उसका पूरा बॉडी जो है ना गर्म हो गया था। इस आलस से जो है ना वो कहीं जाने की कोशिश भी नहीं कर पा रहा था, इतना आलस हो गया था। ठंडी के मौसम में सबका होता है, आपका पूरा बॉडी गर्म हो जाए तो आपको जो है ना कुछ भी बाहर जाने का मतलब बेड छोड़ने का मन ही नहीं करेगा, बिछावन छोड़ने का मन ही नहीं करेगा। उसी तरह ठीक उसी तरह से जो है ना ये हल्कू के साथ भी हुआ। वो जबरा तो जानवर है, उसको आहत हुआ, फिर वो उन्होंने जो है ना अपना वफादारी निभाया और भौंकने लगा चारों तरफ। उसको समझ आ गया कि नील गाय आ गया। फिर हल्कू जो है, हल्कू आलस लगने लगा, उसको ठंडी लगने लगा, इतना ठंडी था बिना कम, कंबल के रहना बहुत ही दिक्कत की बात है। तो वो आलस की वजह से ओ कुछ नहीं है ऐसे, हल्कू जबरा आ जाओ सो जाओ आ जाओ सो जाओ, उसको नहीं पता कि नील गाय आया है, मतलब ठंडी के मौसम में उसको भ्रम था। उसके बाद फिर जो है ना उन्होंने फिर पता चला कि नहीं कोई तो है खेत में। जब आहट आने लगा, जब हल्कू को भी पता चल गया कि नहीं खेत में कोई है, तो इसके बाद उन्होंने कोशिश भी किया कि जाएं और देखते हैं खेत में क्या है। उन्होंने कोशिश किया, फिर आलस के मारे फिर सो गया, लेट गया। फिर उन्होंने कुछ दो कदम जाए गया भी, लेकिन फिर सोचा जान बचेगी तो फिर हम लोग खेती कर लेंगे, भाई सो जाओ, तो उन्होंने फिर सो गया। इस प्रकार जो ना पूरी रात जो है नील गाय पूरी खेत को तहस नहस ख़त्म कर दिया। जब सुबह सुबह जगता है हल्कू तो देखता है कि पूरा खेत जो है, मतलब कि जो ना पूरा रात जो है ना जबरा जो ना पूरा गला फाड़ फाड़ के भौंक रहा था, यानी नील गाय जो है पूरा आया हुआ था, उसके कारण वो पूरा गला फाड़ फाड़ कर कर रहा था। और सुबह जब नींद टूटता है हल्कू, हल्कू का नींद टूटता है तो उसके बाद हल्लू हल्कू जो उठकर खेत की ओर होकर आ रहा था, यानी कि उसके बाद मतलब मुन्नी आई, हल्कू जगह जगह नहीं था, मुन्नी जो है खेत आया। वो मुन्नी देखती है पूरा खेत तहस नहस है, पूरा ख़त्म हुआ है, नील गाय उनका खेती को ख़त्म कर दिया। तो इस प्रकार जो हल्कू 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 बोलता है मुन्नी को, तुम खेत होकर आई, मतलब खे, खेत देखते हुए आई है। तो फिर ये हल्कू मुन्नी कहती है हाँ सारे खेत का सत्यानाश हो गया, भला ऐसा कोई सोता है, यानी कि हल्कू के बारे में बता रहा था कि कोई ऐसा सोता है, तुम्हारे यहाँ भे मेरिया डालने से क्या हुआ, यानी कि तुम्हारे यहाँ जो है डारा डालने से क्या हो गया, तुम्हारे यहाँ रहने से क्या फ़ायदा, ठंडी भी खाओ और तुम खेत का भी पहरा ना करो कर पाओ, मुन्नी का कहना था। तो इस प्रकार जो है फिर हल्कू ने बहाना किया कि कि मैं मरते मरते बचा हूँ, मुझे अपने खेत, तुझे अपने खेत की पड़ी है, पेट में ऐसा दर्द हुआ, ऐसा दर्द हुआ कि मैं ही जानता हूँ। यानी कि बहाना मारने लगा कि ठंडी के मौसम में मुझे पेट दर्द होने लगा जिससे कि मैं कहीं नहीं जा पाया और तुमको खेत का दिख रहा है। तो ये सब हुआ। उसके बाद दोनों जो ना फिर खेत की ओर पूरा घूमे, देखा सारा खेत जो है ना तहस नहस खत्म हो गया था। उसका फिर मुन्नी बोलने लगी। उसके बाद ना उसके बाद जबरा जो था वो बाहर जो ना पत्ता में बेरिया के साथ वो लिपट लिपट कर लेटा हुआ था, जैसा लगता है उसका प्राण ही मतलब मर गया है, इस तरह से वो उदास टाइप का वो लेटा हुआ था। उसके बाद जो ना उन्होंने दोनों खेतों खेतों की दशा देखा, मुन्नी मुन्नी के मुंह में उदासी छाई थी। अरे जायज़ सी बात है, खेती का तहस नहस होगा, उसके पास ना ही कोई आमदनी का उपाय है, दूसरा ऑप्शन है। तो इस प्रकार जो है ना उन्होंने उदासी छा गया, सैड हो गया। फिर हल्कू जो है ना प्रसन्न हुए कि कम से कम खेती का इस ठंडा से खाने से तो छुटकारा मिला, मुझे ऐसी ठंडी से तो कम से कम घर में सोने का राहत तो मिलेगी, ठंडी खाने तो नहीं मिलेगी। तो ये सब बातें हैं। उसके बाद मुन्नी चिंतित होकर फिर बोलती है कि तुम खेती छोड़ दो, अब मजदूरी करके ही मालगुजारी करनी पड़ेगी। तो इस प्रकार हल हल्कू जो फिर प्रसन्न होकर मुस्कुराया, रात को ठंड में यहाँ सोना तो ना पड़ेगा। तो इस प्रकार जो है ना उन्होंने खेती करना छोड़ दिया। तो यही प्रकार आपका यही स्टोरी है, ठीक है। तो यही आपका स्टोरी, आपका स्टोरी में यही कहा जा रहा था। चलिए I hope कि आप जो है ना इस स्टोरी को, इस कहानी को समझ गए होंगे, ओके ना। आपको पूरा सिंपल लैंग्वेज में बता दिए हैं जो जो मेन मेन पॉइंट था, यही स्टोरी है। इसको घुमा फिरा के सिर्फ लॉन्ग टाइम में बताया गया है अब, ठीक है। तो आप सभी इस तरह से लिखेंगे, आसानी तरीके से हो जाएगा कवर, ओके। तो ये आज के सेशन में बस है ये, इसी को पुस की रात अगर फिर से आप रिवीजन कर लेंगे तो हो जाएगा। उसके बाद ये इसी से आप जो ना कथा सार लिख सकते हैं, कथा वस्तु लिख सकते हैं, कहानी का सार लिख सकते हैं आसानी तरीके से। तो चलिए आज के सेशन में हम लोग यूनिट वन को देखें, पुस की रात को पूरा सिंपल लैंग्वेज में देखें, वो बस कुछ ही मिनट में, जैसे कि पंद्रह से बीस मिनट का सेशन हुआ, इसी में हम लोग पूरा इस सेशन को समझ समझ गए। तो चलिए आज बस इतना ही रहने देंगे। I hope कि आप सभी को एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा, कहानी अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ आप सभी को कहानी कैसा लगा आप जरूर कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। और जो भी चैनल में न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा, ताकि जैसे ही नेक्स्ट यूनिट अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू।